नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का A.S. ACADEMY में। और दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। आप सभी को वैसे पता चल गया होगा कि आर्मी पब्लिक स्कूल में वैकेंसी आई है। दोस्तों कल मैं बाहर था इसलिए आपके साथ में ये जानकारी शेयर नहीं कर पाया, तो मैंने सोचा आज कुछ इसके बारे में महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो आपके साथ डिस्कस कर लूँ। तो दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे क्या इसकी सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या इसकी एग्जाम फीस होगी, कहाँ इसका एग्जाम सेंटर होगा, इसके बाद क्या इसकी सिलेक्शन प्रोसेस में कितनी स्टेजेस होंगी, कहाँ पर हमें जॉब मिलेगी, कौन से सब्जेक्ट में हमें पढ़ाने को मिलेगा, कौन क्या हमें इसमें क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है, इन सब सारी चीज़ों को आज हम ब्रीफ करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, देखने के बाद आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप इसी प्रकार की जानकारियाँ चाहते हैं तो A.S. ACADEMY को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए दोस्तों सबसे पहले तो आप देख रहे होंगे, यदि इसके लिए जानना चाहते हैं तो आप फ्री जॉब अलर्ट पर चले जाइएगा। गूगल में आप जैसे ही फ्री जॉब अलर्ट डालेंगे तो वहां पर आपको कहीं नहीं जाना है, पुलिस ऑब्लिक डिफेंस में जाना है। समझ गए आपको? ये वाला जो पोर्शन दिया है यहाँ पर लिखा है पुलिस ऑब्लिक डिफेंस जॉब्स में जाना है। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगा कि army public school requirement 2020, यानी इसकी जो 8000 पोस्ट हैं दोस्तों PGT, TGT और PRT के लिए हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा कल 1 अक्टूबर था, कल से इसके फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं। तो दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली इन लोगों ने 8000 पद बताए हैं कि 8000 इसमें पोस्ट रहेंगी। ठीक है दोस्तों, ये थोड़ी सी जानकारी और आप देख लीजिए। इसमें जो फीस स्ट्रक्चर है वो एग्जाम फीस पाँच सौ रुपये है। इस एग्जाम फीस को आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड्स और नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई एक अक्टूबर 2020 से स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट दोस्तों बीस दस दो हज़ार यानी 20 अक्टूबर 2020 रहेगी। इसके बाद आप बात करेंगे यदि एडमिट कार्ड की तो दोस्तों चार नवंबर चार नवंबर टेंटेटिव डेट अप्रॉक्सीमेट बताई गई है कि 4 नवंबर को यानी 4/11/2020 को इसके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। इसके बाद यदि इसकी एग्जाम डेट की बात करेंगे तो 21 और 22 अक्टूबर को छोड़ के नवंबर 2020 में यानी कि 21 और 22 नवंबर को हमारे एग्जाम डेट होने की पूरी संभावना रहेगी। यदि इसके हम रिजल्ट की बात करेंगे तो दोस्तों 2/12/2020 से टेंटेटिव इसको रिजल्ट हमारा आ जाएगा। कितनी अच्छी भर्ती है कि सारी चीज़ें पहले ही क्लियर कर दी, कब आपको एडमिट कार्ड आएगा, कब आपका एग्जाम होगा, कब आपका रिजल्ट आएगा, सारी चीज़ें इसमें क्लियर कर दी। एज लिमिट की यदि हम बात करेंगे तो दोस्तों इसमें आपकी एज लिमिट होना चाहिए एक चार दो हज़ार इक्कीस को 40 वर्ष, मिनिमम 40 वर्ष होना चाहिए। यदि आपको एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हैं तो आपकी जो एज होना चाहिए वो 57 ईयर से कम होना चाहिए। समझ गए? तो 40 साल और 57 ईयर है, काफ़ी अच्छी ईयर एज है, आपको कोई इशू नहीं, इसमें सारी चीज़ें हो सकती हैं। यदि हम क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो आपको क्वालिफिकेशन में दोस्तों यदि आप PGT यानी आप पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपके लिए पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होना चाहिए, जैसे आपके पास एमए होना चाहिए, एमएससी होना चाहिए, जो भी रिलेटेड है आपकी पीजी डिग्री है वो होना जरूरी है। उसके साथ साथ आपकी बैचलर डिग्री तो होगी ही होगी।
साथ में आपको बीएड होना चाहिए और विद 50% मार्क्स के साथ ये सारी डिग्रियां आपकी होनी चाहिए। यदि हम TGT की बात करेंगे तो दोस्तों TGT मतलब होता है आपका जो आपके ग्रेजुएशन लेवल के टीचर होते हैं, है ना, वो होते हैं आपके ग्रेजुएशन आपकी ज़रूरत है, बीएड आपकी ज़रूरत है 50% मार्क्स के साथ, है ना। PRT की बात करेंगे यदि हम तो ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड भी चलेगा इसमें, बीएड भी चलेगा और 50% मार्क्स आपको ज़रूरी है। तो दोस्तों ये आपकी क्वालिफिकेशन की बात आ गई, मैं आपको आगे इसका नोटिफिकेशन भी दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आपने समझ ली हैं। अब अपन बात करते हैं थोड़े से इसके नोटिफिकेशन के बारे में। ये मैंने इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया था, तो ये देखिएगा, आप देख रहे हैं इंपॉर्टेंट यानी कैंडिडेट्स के लिए दिया है कि आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें हैं। इसमें अपन आगे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। देखिएगा इसमें जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, सिलेक्शन प्रोसीजर आप ऊपर ही लिखा है, आप इसको आराम से देख सकते हैं कि सिलेक्शन प्रोसीजर है। यदि आप और अच्छे समझना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्टेज यदि हम फर्स्ट की बात करेंगे तो आपका स्क्रीनिंग एग्जाम होगा। स्क्रीनिंग एग्जाम यानी एन ऑनलाइन स्क्रीनिंग जो टेस्ट होगा वो आपको 21 और 22 नवंबर 2020 को ये कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। ये आपका पहला टेस्ट होगा। इसके बाद आप में इसमें जो दो महत्वपूर्ण बातें हैं वो एक तो ये है कि holder of score card who want to improve the their score, मतलब यदि आपको जो आपके जो कैंडिडेट्स हैं उन सभी को एक स्कोर कार्ड्स होगा, है ना, वो इसमें इम्प्रूव कर सकते हैं। सेकंड थिंग आपको PGT और TGT के लिए दिया है, ये तो एडिशनल क्वालिफिकेशन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। सेकंड स्टेज के यदि हम बात करेंगे तो सेकंड स्टेज में आपका दोस्तों इंटरव्यू होता है। थर्ड स्टेज में आपका evaluation of teaching skills and computer proficiency, मतलब आपका थर्ड स्टेज जो होगा आपका इंटरव्यू के बाद उसमें एवेल्यूशन किया जाएगा कि आपकी टीचिंग स्किल्स क्या है और आपको कंप्यूटर का कितना नॉलेज है, ठीक है। इतनी बात हो गई आपकी। ऑनलाइन स्क्रीन टेस्ट आपको क्लियर हो गया है, कैटेगरी ऑफ टीचर। अब इसमें देखो हम बात कर लेते हैं जरा क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन मैं आपको वहां वैसे बता चुका हूं, यदि आप इसमें क्वालिफिकेशन देखना चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये आपको ऊपर PGT है, नीचे TGT है, फिर नीचे PRT है। इनकी एजुकेशन दी है, मिनिमम परसेंटेज में मार्क्स दिए गए हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन में आपको 50% मार्क्स होना चाहिए, बीएड में आपको 50% मार्क्स होना चाहिए, या ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स, बीएड में 50% मार्क्स और ग्रेजुएशन में 50 और बीएड और 2 इयर्स डिप्लोमा इन एजुकेशन में होना चाहिए। इसमें सभी 50-50% है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। एज लिमिट की बात करेंगे तो अपन एज लिमिट वो क्लियर कर चुके हैं पहले ही ऑप्शन में कि देखो 40 साल होना चाहिए, यदि आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो आपका 57 ईयर्स चलेगा, ठीक है। दूसरी बात, इसमें एक सबसे अच्छी बात क्या है, CTET and TETs is not mandatory and appearing online screening test. यदि आप भैया ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो इसमें सीटेट और टेट्स मैंडेटरी नहीं है, जरूरी नहीं कि आपको क्वालिफाई होना चाहिए। क्लियर हो गई बात। चलिए अब हम बात करेंगे इसमें आपका एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाएगा और कितने पार्ट्स में आपका एग्जाम होगा। देखो सबसे पहले तो हम बात करेंगे PGT और TGT की। PGT और TGT में आपका रहेगा, सबसे पहला जो पोर्शन रहेगा वो 90 नंबर का होगा। 90 नंबर में दोस्तों general awareness, mental ability, English comprehensive, educational concept and methods और आपके एजुकेशन और IT से संबंधित पूछा जाएगा। क्लियर हो गई बात, ये आपका कंटेंट रहेगा। इसके बाद स्पेसिफिक टू सब्जेक्ट, आप जिस सब्जेक्ट से हैं, जैसे आप मैथ से हैं, हिंदी से हैं, बायोलॉजी से हैं, सामाजिक विज्ञान से, सोशल साइंस से, उससे रिलेटेड 90 नंबर का पूछा जाएगा। टोटल आपका 150 नंबर का पेपर होगा। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब आगे देखें, फॉर यदि आप TGT papers of science and social science subject रहेंगे, there will be a portion of the question to parallel subject रहेंगे, that is TGT आपका फिजिक्स पेपर रहेगा, will be 10 questions रहेंगे। ये बताया गया है कि 10 क्वेश्चंस आपके फिजिक्स के रहेंगे, 10 क्वेश्चंस आपके ज्योग्राफी के रहेंगे, 10 क्वेश्चंस साइंस के रहेंगे। इस तरीके से आपका कंटेंट रहेगा। तो आप समझ रहे हैं PGT और TGT का जो पेपर होगा वो कितने का होगा, 180 नंबर का होगा। अब बात करेंगे हम PRT की। PRT में दोस्तों एक ही पार्ट होगा जिसमें आपका 90 नंबर का पेपर होगा। इसमें आपसे जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा, मेंटल एबिलिटी पूछी जाएगी, English comprehensive, education concept and methods and inclusive education IT से संबंधित पूछा जाएगा। लगभग लगभग सिलेबस सेम है, बट इसमें आपका एक पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट था वो सब्जेक्ट हट गया है। ठीक है, इतना आपका पूछा जाएगा। अब देख लो इधर पे आगे तो सारी चीजें आपको इधर पे देख लेते हैं जो जरूरत है आपके लिए। To qualified the candidate must score minimum 50% marks in each part. देखो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि आपको यदि क्वालिफाइड होना है तो आपको मिनिमम प्रत्येक पार्ट में आपको 50% मार्क्स होना बहुत ही जरूरी है। यदि आपके 50% मार्क्स नहीं होंगे तो आप वहां पर डिस्क्वालिफाइड हो जाएंगे। ठीक है, रजिस्ट्रेशन की डेट तो आपको बता दी, 1 अक्टूबर से रहेगा 20 अक्टूबर तक। चलिए और क्या इसमें आपको जरूरत है, अब आगे थोड़ी सी और जानकारी देख लेते हैं। रजिस्ट्रेशन की डेट है, सब सारी चीज़ें, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। Sample questions paper, paper part A part B, ये सब आप स्क्रीनशॉट ले लो। अब मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, list of army public schools. यदि अब आपको चाहिए है कि army public school कौन कौन से हैं, तो ये सारे स्कूल्स आपको दिए गए, स्कूल का नाम दिया गया, स्कूल का सीरियल नंबर दिया गया है। आप जब फॉर्म फिल करेंगे तब, उस समय की बात कर रहा हूँ मैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आपको वहाँ पर सीरियल नंबर डालना पड़ेगा तो आप आसानी से समझ पाओगे। ये सारे सीरियल नंबर दिए, इन सब का स्क्रीनशॉट ले लो आप। पूरे आर्मी स्कूल हैं वो आपको मिल जाएंगे। 137 आर्मी स्कूल है, ठीक है, 137 आर्मी स्कूल है। आप इस स्कूल की लिस्ट ले लीजिएगा। ये इधर पे आपको सब्जेक्ट दिया है कि PGT में क्या है और TGT में क्या है, ठीक है, कौन कौन से सब्जेक्ट में आपकी वैकेंसी है। देख रहे हैं आप इधर पे जो राइट लगा है मतलब वो है आपका TGT में किसके लिए वैकेंसी नहीं है, बायोटेक्नोलॉजी, साइकोलॉजी और कॉमर्स के लिए नहीं है। बाकी इधर पे जिस जिसमें टिक लगा है वो सभी के लिए आपकी भर्तियां हैं, सभी सब्जेक्ट के लिए हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा।
चलो और आगे, अब ये तो यार बता चुके एजुकेशन है, ये तो कोई इशू नहीं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, समझ लो, यदि आपको ज़रूरत लगे तो मुझे कमेंट्स करना, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट्स का जवाब दे दूं। क्लियर हो गई बात को। ये TGT के लिए, PRT के लिए है, टू ईयर डिप्लोमा एजुकेशन दी गई। अब बात करेंगे हम एग्जाम सेंटर की। यदि आपको एग्जाम सेंटर देना देखना है, आपको चाहिए कि भैया एग्जाम सेंटर कहाँ है, तो आपके 74 एग्जाम सेंटर हैं। ये आप स्क्रीनशॉट ले लो, आपका अगरतला, आगरा, अहमदाबाद, पूरे ऑल ओवर इंडिया में आपको लगभग लगभग इसके एग्जाम सेंटर मिल जाएंगे। इंदौर में भी है, भोपाल के नज़दीक भी है, जो भी ये मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स हैं वो भर सकते हैं। चेन्नई, दिल्ली, गुड़गांव, सभी जगह ये देखिएगा पूरे एग्जाम सेंटर हैं, मतलब 74 एग्जाम सेंटर हैं। इन एग्जाम सेंटर की आप स्क्रीनशॉट ले लो और आप जहां पर नज़दीक आपको पड़ता हो वहां पर आप डाल दीजिएगा और अपना एग्जाम दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपको बता दी। इससे रिलेटेड यदि आपको कोई जानकारी की ज़रूरत है तो मुझे कमेंट्स कीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों का जवाब दे सकूं। और दोस्तों यदि आप तैयारी करना चाहते हैं हर एग्जाम की तो ये अकेडमी को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन के साइन पर क्लिक कर लो, जिससे आने वाले सारे लेटेस्ट वीडियो हमारे मिलते रहेंगे। नमस्कार।